मतलब लंदन की वैज्ञानिक की टीम भी हैरान हो गई।
हैरान हो गए। लंदन से जो है भैया क्यू गार्डन की टीम आई थी।
ये इस पर राम कौन लिखता है?
आप आप लिख जाता है।
अपने आप
को ये नहीं पता चल पाया है कि ये पौधा किस प्रजाति का है कितने वर्षों पुराना।
हाँ। ऐसा पेड़ विश्व में कहीं भी नहीं है।
कहीं भी नहीं है। आप कुछ चीजें देखेंगे कि अलग अलग भाषा में लिखा हुआ मिलेगा।
जी।
आ, कुछ यहाँ पे प्रोफेसर भी आए।
पूरा अयोध्या राममय हो चुका है मित्रों, लेकिन आपको एक ऐसा अजूबा अयोध्या का पेड़ दिखाने जा रहे हैं जहां पेड़ के ऊपर राम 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 सिर्फ राम लिखा हुआ है। ये देख सकते हैं एक पेड़ है, पता नहीं कितना पुराना ये पेड़ है, किस चीज का पेड़ है कुछ भी नहीं पता, लेकिन इस पेड़ के ऊपर अपने आप से सिर्फ राम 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 लिख जाता है, स्वतः से राम राम लिख जाता है। ये देखिए यहां पर दिखाइए, राम लिखा है, यहां राम लिखा है, यहां राम लिखा है, और इसके ऊपर जब आप चढ़ेंगे तो यहां भी राम है, यहां भी राम है, और यानी जहां भी देखेंगे आप सिर्फ और सिर्फ पेड़ पर आपको राम राम देखने को मिल जाएगा। अब सोचिए कि ये चमत्कारी पेड़ है, कब का पेड़ है, कब का उगा हुआ ये पेड़ है, किस चीज का पेड़ है, किसी को कुछ नहीं पता। तमाम बड़े-बड़े वैज्ञानिक इस पेड़ का अनुसंधान किए, लेकिन वो ये नहीं पता लगा पाए कि आखिर ये पेड़ कब उपजा और इसमें राम राम क्यों लिख जाता है। प्रशांत भाई, आप तो अयोध्या के रहने वाले हैं, ये राम राम कैसे लिख जाता है पेड़ के ऊपर?
आ, लंदन से जो है भैया क्यू गार्डन की टीम आई थी वैज्ञानिकों की एक टीम है साइंटिस्ट की और वो आई थी जिसपे शोध करके गई है।
हाँ। हाँ।
तो उनको ये नहीं पता चल पाया है कि ये पौधा किस प्रजाति का है कितने वर्षों पुराना है और इसमें किस प्रकार के फल आते हैं।
हाँ। हाँ।
जी।
मतलब लंदन की वैज्ञानिक की टीम भी हैरान हो गई।
हैरान हो गई दंग रह गई परेशान हो गई और उसके बाद कुछ जो है यहाँ से इनके पत्ते और कुछ इसकी छाल वगैरह लेकर के गए हैं।
हाँ।
अब जांच के बाद ही बता पाएंगे कि किस प्रजाति का पौधा है और इसमें कौन से फल आने वाले कितने वर्षों पुराना है।
लेकिन लंदन की टीम आज तक यह अनुमान नहीं लगा पाई कि इस पेड़ पर राम क्यों लिख जाता है।
आज तक ये बिल्कुल ये मान लीजिए कि एक चर्चा का विषय है कि लंदन जो टीम है वैज्ञानिकों की साइंटिस्ट भी नहीं पता लगा पा रहे हैं।
अच्छा ये बताइए जो है ये कितना वर्ष पुराना पेड़ है?
ये तो बताते हैं कि इस जो पेड़ है जो पेड़ का संबंध है तकरीबन त्रेता युग के आसपास का संबंध है इस पेड़ का। और राम से बताते हैं कि राम की जो है वो याद में ये पेड़ अभी तक जब तक राम अयोध्या नहीं आए हैं तब से जो है राम की प्रतीक्षा कर रहा है ऐसा यहाँ के आसपास के लोगों को कहना है।
हाँ। विश्व में इकलौता ऐसा पेड़ है मित्रों, बल्कि एक और बड़ा पेड़ था वहां पर, तो वो जो है गिर गया, बूढ़ा हो गया, उसके बाद ये पेड़ उपजा है और थोड़ी दूर पर एक और पेड़ उपज रहा है। मतलब ऐसा पेड़ विश्व में कहीं भी नहीं है, अमेजोन के जंगलों में भी ऐसा पेड़ नहीं है, सिर्फ अयोध्या में ऐसा पेड़ है।
कहीं भी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ अयोध्या में है और एक लौता ऐसा पेड़ है और वो भी अयोध्या की पावन धरा पे स्थित है।
अच्छा, कोई ऐसे हाथ से तो नहीं लिख कर चला जाता?
नहीं, हाथ से कोई नहीं लिख के जाता। अगर आप देखेंगे यहाँ पे, मैं अगर सहयोगी से कहें यहाँ पे दिखाएं तो आप कुछ चीजें देखेंगे कि अलग अलग भाषा में लिखा हुआ मिलेगा।
हाँ। जी।
आ, कुछ यहाँ पे प्रोफेसर भी आए थे जिनको कई भाषाओं का ज्ञान है तो उन्होंने बताया कि इसमें कई प्रकार की भाषाएं हैं, तमिल, कन्नड़, उन भाषाओं में भी लिखा हुआ है।
हाँ। हाँ। हाँ।
जैसे आप ये ऊपर देख रहे हैं, ये राम अलग भाषा में लिखा हुआ है, ये राम अलग भाषा में लिखा हुआ है।
हाँ, ये। हाँ। हाँ।
कई चीजें हैं इस पेड़ के विषय में, वो भी अभी रहस्य बनी हुई है।
अच्छा, ऐसा तो नहीं कि यहाँ पर पर्यटक आते हो और वो जिस राज्य से आते हो उस राज्य का नाम, उस राज्य में राम लिख कर जाते हो, ऐसा तो नहीं है?
अगर ऐसा होता तो लंदन की जो क्यू गार्डन की टीम आई थी वो तो अपने जांच में, अपने शोध में बता देती कि ये हाथों से लिखा जा रहा है।
हाँ। हाँ।
लेकिन जब आप देखेंगे रवि भाई, आप देखिए यहाँ पे ये लग रहा है कि हाथों से लिखा हुआ है, ये बिल्कुल नहीं लग रहा है।
हम्म, हाँ। जी।
और इसके पत्तों पे भी बताते हैं कि अगर आप दूरबीन के माध्यम से देखेंगे तो पत्तों पे भी अगर आप ऐसे देखेंगे तो राम राम लिखा हुआ मिल जाएगा।
हाँ। तो कुछ लोग कहते हैं राम काल्पनिक है, तो राम काल्पनिक है तो ये राम क्यों लिख जाता है? इस पर जो है जितेश, मंजेश, रवि, रिंकू, टिंकू, पिंकू या प्रशांत, ये नाम क्यों नहीं लिखा गया?
ये राम की महिमा है, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम की महिमा है और करोड़ों लोगों की जो आस्था जुड़ी हुई है प्रभु श्री राम से, वो अपना साथ साथ यहाँ पे इस पेड़ के रूप में दर्शन दे रहे हैं राम।
ये इस पर राम कौन लिखता है?
आप ही आप लिख जाता है।
अपने आप से कोई लिखता नहीं।
हाँ हाँ हाँ।
अच्छा, सुनने में आया कि इसको बड़े बड़े वैज्ञानिक अनुसंधान किए, फिर क्या हुआ?
हाँ आए थे। फिर कुछ नहीं भा।
पता नहीं लगा पाए, वैज्ञानिक भी फेल हो गए, मतलब वो ही नहीं पता लगा पाए कि राम कहां से लिखता है।
हाँ। हाँ हाँ सही बात।
हाँ सही बात है। अच्छा, ये कितना साल पुराना पेड़ है?
ये तो अभी बच्चा है ये पेड़ उधर था वो पेड़ गिर गया तो आप आप यहाँ जाम गया।
हाँ हाँ, मतलब एक पेड़ बहुत बड़ा उधर था तो वो अपने आप से गिर गया, और ये जो है
हाँ हाँ ये आप आप जाम गया।
अपने आप से। अच्छा, ये जो राम राम लिखा है ये सब किसने लिखा?
ये आप आप लिख जाते लेकिन कोई आदमी निशानी बना देते हैं हियाँ पेड़ है ये हाँ।
हाँ हाँ हाँ। आ, अच्छा, ये सब पेड़ आ, में कौन सा फल लगता है?
मूंगफली का दाना लगता है लेकिन जामत नहीं।
मूंगफली का दाना की तरह लगता है।
हाँ।
मतलब आ, अच्छा, ये कितने साल पुराना पेड़ है, कुछ आइडिया है?
एक कम से कम अभी तीन चार और साल के बच्चा है।
कहते हैं कि कण कण में राम और पेड़ पौधे में राम, हर जगह राम, हर कण कण में राम। और उसकी एक झलक, उसकी एक परिभाषा आप देख सकते हैं। कण कण में तो राम है ही, आपने ऐसा सुना था, लेकिन पेड़ पर राम लिख जाना मतलब ये कहीं ना कहीं दर्शाता है कि हर हर जगह राम है।
पत्तों में है।
हा?
पत्तों में दूरबीन से देखा जाए पत्तों में मिलेगा।
अच्छा, दूरबीन से देखिए तो पत्तों में राम लिखा है।
हाँ हाँ।
हाँ, मतलब आपने देखा है कभी?
हाँ देखे न आए रहे अंग्रेज़ी अपने दूरबीन से देखी ना।
अंग्रेज लोग आए थे जांच करने के लिए, तो ये पेड़ यहीं पर है।
हाँ।
हम लोग मित्रों अयोध्या से हैं और अयोध्या के बगल से जैसे ही हम गुजरे हमें पता चला कि राम का एक ऐसा पेड़ है जहां पेड़ के तनाव पर, यानी पेड़ के जो तना है उस पर राम राम लिख जाता है। एक बार मंजेश पूरा दिखाइए, यहां पर कोई लिखने नहीं आता है। हाँ, हो सकता है कि दो चार उपद्रवी टाइप के लोग आकर नाखून से लिख दिए हो, लेकिन जो और राम राम यहां लिखा है वो पूरी तरीके से अपने आप लिख गया है। ये दिखाइए, ये तना है और यहाँ राम राम लिख जाता है। मैं नहीं कह रहा हूं, ये आप बड़े बड़े टेलीविजन पर देखेंगे, बड़े बड़े न्यूज चैनल पर देखेंगे तो आपको राम राम देखने को मिल जाएगा। प्रभु राम हर जगह है, हर कण में राम, पत्ते पत्ते में राम।
हाँ हर जगह। पत्ते पत्ते।
इससे पहले भी मैंने इसका वीडियो किया हुआ था, तब बताया था मैंने कि कैसे राम राम। आज मैं डेढ़ साल बाद जब मैं आया हूं तो वैसे का वैसा पेड़ और सेम उसी पर राम राम लिखा हुआ है। ये पेड़ जो है, जब इसके पत्ते आप देखेंगे दूरबीन से तो इस पेड़ में भी राम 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 दूरबीन से जब देखेंगे पत्तों पर भी लिखा आएगा। आप राम के बारे में आप इस पेड़ के बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय ज़रूर दें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों। जय हिंद।